बचपन में भेड़िये की कहानी हर किसी ने सुनी होगी, जब एक लड़का बार बार बेवजह भेड़िया आया भेड़िया आया चिल्लाता था और एक दिन जब सच में भेड़िया आ गया तो उसकी मदद के लिए कोई नहीं आया। ऐसे ही आजकल bahraich जिले में हो रहा है, जहां सचमुच भेड़िया आ गए हैं और लोगों को अपना शिकार बना रहे हैं। आदमखोर भेड़िए अभी तक नौ लोगों को अपना शिकार बना चुके हैं। ऐसे में गांव वालों के बीच डर का माहौल बन गया है। जिले के चौंतीस गांव के पचास हजार लोग खौफ में रात बिता रहे हैं। भेड़िए से सुरक्षा के लिए लोगों ने रात में जागना शुरू कर दिया है। गांव वाले झुंड बनाकर रात में चल रहे हैं और पहरा दे रहे हैं। bahraich के महसी तहसील के गांव में हर तरफ भेड़ियों की चर्चा है। स्थानीय लोगों की रातों की नींद हराम हो गई है, क्योंकि आदमखोर भेड़िया रात के वक्त मासूम को अपना शिकार बनाता है। वन विभाग के अधिकारी इन इलाकों से आदमखोर भेड़ियों को दूर भगाने के लिए तरह तरह के उपाय कर रहे हैं। उत्तर प्रदेश के bahraich जिले के तकरीबन चौंतीस गांव ऐसे हैं जहां आदमखोर भेड़ियों का आतंक है। अब तक आदमखोर भेड़ियों ने नौ मासूमों को अपना शिकार बनाया है। इस वजह से तकरीबन चौंतीस गांव के लोगों की नींद उड़ गई है, क्योंकि रात के वक्त आदमखोर भेड़ियों का झुंड रिहायशी गांव की ओर रुख करता है। तकरीबन डेढ़ महीने से आदमखोर भेड़ियों का आतंक जारी है। आइए अब हम सुनते हैं उत्तर प्रदेश सरकार में वन पर्यावरण मंत्री ने इस मामले पर क्या कुछ कहा है।
कि हम लोग उसे ट्रेस कर रहे हैं और हमें उम्मीद है जल्दी और पकड़े जाएंगे।
और नीचे करो, नीचे करो, नीचे नीचे। अभी आप bahraich आए हैं, उन क्षेत्रों में जा रहे हैं, क्या रणनीति लेकर के आए हैं?
जी हाँ, हम ये लेके आए हैं कि हम उसको ट्रेस करें, ड्रोन से ट्रेस करें और उसको चाहे जाल लगा के पकड़ें या ट्रैंकुलाइज करें, जैसे भी है हमें उसे पकड़ना है। और लोगों को ये आग्रह करना है कि खुले में मत सो, बच्चों का ख्याल रखो और बच के रहो।
स्थानीय विधायक, वन विभाग की टीम, स्थानीय प्रशासन लगातार इन गांवों में आदमखोर भेड़ियों से लोगों को बचाने के लिए पेट्रोलिंग कर रहे हैं। वन विभाग की टीम हाथी के गोबर और यूरिन का छिड़काव कर रही है ताकि आदमखोर भेड़िए रिहायशी गांव से दूर रहें। वन विभाग की टीम ड्रोन के जरिए लगातार इस पूरे इलाकों पर नजर बनाए हुए है। वन विभाग के ड्रोन कैमरे में आदमखोर भेड़िए भी कैद हुए हैं। इन कैमरे में एक साथ चार भेड़िए दिखे तो एक जगह एक एक दिखे। ऐसे में आकलन यही लगाया जा रहा है कि भेड़िए का झुंड रिहायशी गांव की ओर रुख कर गया है। स्थानीय विधायक सुरेश्वर सिंह ने तो आदमखोर भेड़ियों के आतंक पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ को चिट्ठी लिख दी है और इन भेड़ियों को गोली मारने के भी आदेश मांगे हैं।